लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर आज मतगणना हो रहा है और मतगणना स्टार्ट है। आज हमारे साथ बिहार पर चर्चा करने के लिए कि बिहार में एनडीए की क्या स्थिति है, इंडिया अलायंस की क्या स्थिति है, इस पे चर्चा करने के लिए हमारे सहयोगी शिव कुमार ओझा जी जुड़ चुके हैं। शिव जी, बिहार में क्या स्थिति है एनडीए की?
जिस तरीके से बिहार में, पूरे बिहार में इस बार एनडीए को कहीं ना कहीं नुकसान होते नजर आ रहा है। हम सबसे पहले बात करेंगे काराकाट लोकसभा की, जहां पे हॉट सीट बन गया था पूरे बिहार में। काराकाट काफ़ी मशहूर हो चुका था, इसलिए मशहूर हो चुका था कि यहाँ पे पावर स्टार पवन सिंह चुनावी मैदान में निर्दलीय उतर गए थे। यहाँ का ताज़ा अपडेट अभी है कि पवन सिंह वहाँ पे बासठ हज़ार वोटों से कहीं ना कहीं पिछड़ते नजर आ रहे हैं। आठवें चरण का मतदान मतगणना वहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, उसके बाद भी बासठ हज़ार वोटों से पवन सिंह पीछे हैं और तीसरे स्थान पे हैं। वहीं बात की जाए एनडीए की प्रत्याशी उपेंद्र कुशवाहा की, तो वो भी पचपन हज़ार सात सौ पचास वोटों से पीछे हैं और नंबर एक पे माले के राजा राम सिंह जो है वो लीड कर रहे हैं। और हम बात करेंगे बिहार में, जैसे कि एनडीए की सीटों की बात करेंगे तो एक और सीट है औरंगाबाद, जहां पे लगातार वहां पे उस सीट पे एनडीए का रहा है हमेशा। वहाँ पे भी लगातार देख रहे हैं कि जो वहाँ के पहले के सांसद थे सुशील कुमार सिंह, वो लगातार वहाँ अभय कुमार कुशवाहा से पीछे चल रहे हैं, लगभग चालीस हज़ार वोटों से पीछे चल रहे हैं। एक और सीट की हम लोग बात करेंगे बिहार में जो हॉट सीट बन गया था वो पूर्णिया है, जहाँ पे पप्पू यादव कांग्रेस से बगावत करके वहाँ से निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरे थे, वो भी कहीं ना कहीं वहाँ के कैंडिडेट से पीछे न, पिछड़ते हुए नजर आ रहे हैं। और बाकी अपडेट के लिए हम लोग के साथ बने रहिए, लगातार हम लोग की नज़र बनी हुई है। बाकी आगे की जानकारी देने के लिए लव आपको बताएंगे।
शिव जी, एक और सीट हॉट सीट बना हुआ है। आपने काराकाट के बारे में बात की, औरंगाबाद के बारे में बात की, एक सासाराम लोकसभा सीट एक हॉट सीट बना हुआ है और लगातार इस पे बीजेपी का पिछले दो बार से छेदी पासवान यहाँ से सांसद रहे थे और इस बार छेदी पासवान का टिकट काट कर शिवेश राम को टिकट दिया गया था। चुनावी मैदान में शिवेश राम उतरे थे, तो क्या लग रहा है यहाँ पर मोदी लहर इस बार काम करेगी? अभी तो क्या स्थिति है यहाँ की?
जिस तरीके से आपको हम बताना चाहेंगे कि सासाराम लोकसभा सीट पे शिवेश राम अभी सोलह हज़ार चार सौ बासठ वोटों से महागठबंधन के प्रत्याशी मनोज राम से पीछे चल रहे हैं, लेकिन अभी यहाँ पे एक मुकाबला दिलचस्प है, इसलिए अभी यहाँ की वोटों की गिनती काफ़ी राउंड की बाकी है। आगे हो सकता है कि शिवेश राम इस मुकाबले में वापस आए, लेकिन कहीं ना कहीं इनको नुकसान पहुंचाते बहुजन समाज पार्टी के संतोष कुमार दिख रहे हैं, जहां उन्होंने छब्बीस हज़ार सात सौ पैंतालीस वोट लगभग काट कर इनको नुकसान पहुंचाया है शिवेश राम को।